हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं सुरजीत सिंह, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल mechanic brother. दोस्तों, ये गाड़ी आई थी मेरे पास tata prima इकतीस तेईस, तो उसमें प्रॉब्लम थी वो बताते हैं आपको। गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। जैसी गाड़ी को स्टार्ट करते थे, गाड़ी के RPM जो है बीस से ऊपर नहीं जा रहे थे और गाड़ी में चेक इंजन की लाइट थी। देखिए, हमने गाड़ी स्टार्ट की और एक्सीलेटर दिया तो ये इसके RPM यहाँ पे जाके अटक जाते हैं और इसमें चेक इंजन की लाइट थी और गाड़ी में बिल्कुल भी पिकअप नहीं थी, गाड़ी झटके मार रही थी। तो इस गाड़ी को हमने डायग्नोज किया कि इसमें प्रॉब्लम कहाँ पे है, तो बताते हैं कैसे डायग्नोज किया और इसको जो फॉल्ट था कैसे दूर किया। तो ये यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इसकी रिटर्न लाइन है जहाँ पे इंजेक्टरों की जो इंजेक्टर होते हैं इसके हेड के अंदर इकट्ठे, उसकी छयों की रिटर्न यहाँ से निकलती है। तो यहाँ पे हमने एक पाइप लगाया है, देखिए ये पाइप लगाया हम पे इसकी रिटर्न चेक करने के लिए कि इंजेक्टर की रिटर्न जो है कितनी आ रही है, कैसे आ रही है। और उसको हमने एक बोतल में रख लिया है, खाली बोतल है ये, थोड़ा सा में डीजल है। तो ये चेक करेंगे कि इसकी जो रिटर्न है कितनी आ रही है। देखिए ये बोतल है हमारी, गाड़ी स्टार्ट करेंगे और चेक करेंगे इसकी जो रिटर्न क्वांटिटी है कितनी आ रही है, कि हमारे इंजेक्टर ओके हैं या नहीं। तो गाड़ी को करते हैं स्टार्ट। तो देखिए दोस्तों, गाड़ी स्टार्ट करते ही जो इसकी रिटर्न है कितनी फास्ट आ रही है, बहुत ज़्यादा आ रही है, जिसकी वजह से गाड़ी जो है इसकी RPM प्रॉपर नहीं ले रही और गाड़ी झटके मार रही है। जैसे गाड़ी को चलाते हैं झटके मारती है गाड़ी। देखिए इसको हम कम से कम तीस सेकंड चेक करेंगे कि तीस सेकंड में इसकी जो रिटर्न है कितनी आ रही है। तीस चालीस सेकंड चेक करेंगे। दोस्तों video अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें और चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि जो वीडियो की notification आपको मिलती रहे, क्योंकि इस तरह की वीडियो मैं इस चैनल पर डालता रहता हूँ। तो दोस्तों देखिए हमने इसकी रिटर्न देख रहे हैं कितनी आ रही है। हम तीस चालीस सेकंड देखेंगे इसकी कितनी रिटर्न आ रही है। वैसे ये बहुत ज़्यादा है, इतनी रिटर्न नहीं होती इसकी, जिसकी वजह से गाड़ी में प्रॉपर पिकअप नहीं है और ड्रॉप RPM DROW कर रही है और चेक इंजन की लाइट है। तो देखिए दोस्तों कम से कम तीस चालीस सेकंड में इसमें एक लीटर डीजल जो निकल गया है। और ये इसकी रिटर्न क्वांटिटी है जो हेड से छः इंजेक्टरों की रिटर्न निकल रही है। तो देखिए दोस्तों इसकी रिटर्न है जो बहुत ज़्यादा आ रही है। देखिए ये कम से कम एक लीटर डीजल निकला इसकी रिटर्न से तीस चालीस सेकंड के अंदर ही। तो हम चेक करते हैं कि इसका इंजेक्टर फॉल्ट है, कितना कितना में फॉल्ट है, कैसा फॉल्ट है।
तो इसका यहाँ पे पहले पंप है, पंप को चेक करते हैं कि इसमें पंप में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। तो पंप पे हमने एक, ये देखिए यहाँ पे हमने एक पाइप लगाई है और उस पाइप को यहाँ लेके आए हम और इसका पंप चेक करेंगे, इसका पंप है जो ओके है कि नहीं। तो ये हमारी किट है जिससे हम पंप का प्रेशर चेक कर सकते हैं पंप को बिना खोले ही गाड़ी पे। ये किट है, इससे हर हर सीआरडी पंप चेक हो जाता है। देखिए ये रेल है, कॉमन रेल है, जिससे इसका प्रेशर चेक करेंगे जो हमारा पंप है प्रेशर कितना जनरेट कर रहा है या पंप में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है जिसकी वजह से प्रॉब्लम आ रही है। तो पहले पंप को चेक करेंगे। ये हमने इसमें डम्मी रेल लगाई है और इसकी ये वायर लगा दी है हमने, ये वायर लगा दिया और इसको जो हमारा प्रेशर चेक करने का मीटर है उसमें अटैच करेंगे। ये हमारा मीटर है प्रेशर चेक करने का कि जो हमारा पंप है वो कितने बार का प्रेशर बना रहा है वो चेक करेंगे। ये देखिए यहाँ पे वार शो होएगा कितना बार का प्रेशर बना रहा है हमारा पंप है। तो यहाँ हम यहाँ पे दो तीन सेकंड क्रैंक करेंगे, सिर्फ दो, दो से तीन सेकंड का क्रैंक करना है। तो यहाँ पे थोड़ा डीजल इसका लीक करें, एक बार दोबारा चेक करते हैं। तो देखिए दोस्तों हमारा जो पंप है प्रेशर बिल्कुल ओके बना रहा है। जैसे ही क्रैंकिंग करते हैं तो उसका प्रेशर जो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, जिसकी वजह से लीक होने लग जाती है हमारी डम्मी रेल है। यानी ये हमारा पंप है जो तीन सेकंड के अंदर हज़ार प्लस का जो प्रेशर वो बनाना चाहिए। देखिए ये सोलह सौ तीस बार का प्रेशर बना रहा है इसका पंप। इसका मतलब हमारा जो पंप है बिल्कुल ओके है। देखिए प्रेशर बना रहा है प्रॉपर। तो हम पंप को नहीं खोलेंगे, जो इसकी इंजेक्टर है, जो ये इंजेक्टर है हम इसको खोलेंगे और चेक करेंगे इसमें प्रॉब्लम है जो क्या प्रॉब्लम है। तो उसके खोलने के लिए इसका टैप कवर खोलेंगे पहले, कैसे खुलते हैं इंजेक्टर इसके हेड से कैसे निकालें और कैसे फिट करें, और उसकी जो और इसकी जो टैपटो की सेटिंग होती है वो कैसे करनी है। क्योंकि हम इंजेक्टर करके दे देते हैं तो कस्टमर बोलता है कि गाड़ी में पिकअप नहीं है या वाइट स्मोक दे रही है, ब्लैक स्मोक दे रही है। तो उसकी टैपट है जो कैसे सेटिंग करनी है वो भी बताएंगे। तो हमने इसका जो टैप्ट कवर है वो खोलना है। बारह नंबर के इसमें पाँच छः स्क्रू लगे होते हैं, नट लगे होते हैं, उसको खोल लेना आसानी से। देखिए जैसे हमारा मैकेनिक है जो खोल रहा है। और उसके नीचे होते हैं हमारे इंजेक्टर। ये देखिए ये इंजेक्टर है हमारे। तो उसके ऊपर जो वायर है उसको खोल लेना सात नंबर के किसी गोटी वगैरह से। ये इसके इंजेक्टर हैं छः इंजेक्टर। तो उस टी गोटी की सहायता से, किसी की सहायता से जो सात नंबर के इसमें स्क्रू लगे हैं वायर के, इसको खोल लेना है। ये देखिए जैसे वीडियो में दिखाया गया है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन का बटन दबा दें ताकि जो वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, क्योंकि इस तरह की वीडियो इस चैनल पे डालता रहता हूँ। और आपको किसी टॉपिक पे कोई वीडियो बनाना हो तो हमें कमेंट करके बताइएगा। हमसे जुड़ने के लिए आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। और आप हमें फेसबुक पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो।
देखिए हम इसको जो इसकी वायर लगी हुई है सात नंबर की ठीक उठी से वो खोल देंगे और उसके बाद जो इसकी रेल से पाइपें आ रही है उसको खोल लेना है। देखिए जैसे वीडियो में दिखाया गया है, तो ऐसे इसकी जो मेन पाइपें हैं इंजेक्टरों के कनेक्टर में लगी हुई उसको लूज़ कर लेना है। और दोस्तों गाड़ी में जो पिक प्रॉब्लम थी, पिकअप प्रॉब्लम थी, और गाड़ी जो है पंद्रह सौ दो हज़ार से RPM ज़्यादा नहीं ले रही थी और चलते चलते बहुत झटके मारी थी, गाड़ी रनिंग कंडीशन में आने के लायक नहीं थी। तो ये बहुत ही मुश्किल से गाड़ी आई हमारे पास और हमने इसको डायग्नोज किया और गाड़ी को ओके किया और बताएंगे इसमें निकला क्या था, क्या फॉल्ट था गाड़ी में, और गाड़ी बिल्कुल ओके हो गई थी। तो वीडियो को एंड तक बने रहें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें। तो इसके हमने जो कनेक्टर के पाइप लगी होती है रेल से जाके उसको लूज कर लेना, खोल लेना जैसे वीडियो में दिखाया गया है, और पाइप को रख लेना साइड में ताकि उसमें कचरा वगैरह ना आए। तो दोस्तों हमने इसके पाइप पे खोल लिए हैं और उसमें जो लिफ्टर कनेक्टर लगे होते हैं उसको खोल लेना चौबीस नंबर से, जो कनेक्टर को टाइट करते हैं हेड में उसको खोल लेना है चौबीस नंबर से। और इसके इंजेक्टर जो हैं कैसे चेक होते हैं, कैसे रिपेयर होते हैं, उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप जाके देख सकते हैं कि इसका पंप है जो उसको कैसे रिपेयर करें या चेक करें, और इसके जो इंजेक्टर हैं उसको कैसे रिपेयर करें या चेक करें। तो उसके दोनों सबका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो दोस्तों देखिए इसके जो कनेक्टर है वो हमने बाहर निकाल लिए हैं, जैसे वीडियो में दिखाया। देखिए इसके कनेक्टर जो है बाहर आ जाते हैं, जैसे इसके बोल्ट खोलेंगे, नट खोलेंगे तो उसको थोड़ा आराम से ता, ता जो यहाँ पे वायर वगैरह है उसको कोई दिक्कत ना आए, प्रॉब्लम ना आए, आराम से निकाल लेने हैं। और उसके ऊपर देखिए कनेक्टर है जो हमने निकाल लिए हैं, और कोई एक आधा जो कोई जाम हो तो उसको आराम से निकालना है, कहीं अंदर टूट ना जाए या कोई और प्रॉब्लम ना हो जाए। उसके बाद देखिए इसके हम जो टैपटे हैं वो टैपटे लूज करेंगे और खोलेंगे, क्योंकि इंजेक्टर खोलने के लिए इसकी टैपटें जो उसको थोड़ा खोलना पड़ता है, क्योंकि जो इंजेक्टरों के बोल्ट होते हैं वो टैपटे के नीचे होते हैं। तो पहले टैपटे खोलेंगे इसकी, उसके बाद जो है इंजेक्टर बाहर निकालेंगे हम। तो आप आराम से वीडियो में दिखाया गया है जैसे आप इसे टैपटे खोल सकते हैं। और बाद में जो टैपटे हमने फिट करनी है तो उसको, उसको प्रॉपर फिलर गेज से चेक करेंगे, फिट करेंगे, ताकि जो गाड़ी में हमारे कोई प्रॉब्लम ना आए, वाइट स्मोक की, ब्लैक स्मोक की, या स्टार्टिंग प्रॉब्लम या कोई भी प्रॉब्लम ना आए। जो टैपटे हम फिलर गेज से बिल्कुल एक्यूरेसी से चेक करेंगे और फिट करेंगे। तो दोस्तों देखिए ये हमने टैपटे निकाली हैं, इसकी टैपटे हैं।
इसको ऐसे आराम से निकाल लेना है जैसे वीडियो में दिखाया गया है। और ऑयल वगैरह जो इसके अंदर ही डाल देना दोबारा, एक एक करके ऐसे सब टैपटें हमने निकाल लेनी है बाहर। और इसको कैसे खोलना है, इंजेक्टर को कैसे फिट करना है और कैसे इसके फिलर गेज लगा के इसकी टैपटों की सेटिंग करनी है वो सब बताएंगे। और बाद में फाइनल में बताएंगे इसमें क्या प्रॉब्लम थी और इसकी जो रिटर्न कितनी आनी चाहिए, कितना टाइम में कितनी आनी चाहिए, अभी कितनी आ रही थी और बाद में कितनी आ रही है वो भी बताएंगे आपको। दोस्तों वीडियो के एंड तक बने रहे और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। और आपको किसी टॉपिक पे कोई भी वीडियो बनाना हो तो हमें कमेंट करके बताइएगा या हमें इंस्टाग्राम पे मैसेज करके बताइएगा इसको कैसे फिट करें और खोल लें। और दोस्तों इसमें हमने इसकी टैपटें खोल दी हैं और इसके इंजेक्टर में आठ नंबर के स्क्रू लगे होते हैं, तो उसको आराम से खोल लेना है जैसे वीडियो में दिखाया गया है। दो स्क्रू लगे होते हैं और एक प्लेट लगी होती है जो इंजेक्टर को फिट टाइट करके रखती है हेड में, तो उसको आराम से निकाल लेना है। देखिए ये प्लेट है, इसको खोल लेना आराम से। और दोस्तों खोलते समय और फिट करते समय हाथ थोड़ा साफ रखें ताकि जो हमारे जो इंजेक्टर फिट करेंगे उसके अंदर कोई कचरा वगैरह ना जाए। ये देखिए दोस्तों इसकी जो इंजेक्टर की टाइट करने के लिए कवर होता है जो उसको हेड में टाइट करके रखता है। ये चीज़ें इसमें दो स्क्रू लगे होते हैं आठ नंबर के, तो उसको आराम से खोलना है और इंजेक्टर को बाहर निकालेंगे एक एक करके। पहले इसके जो अडोप्टर है वो खोल लेने सारे। देखिए जैसे हमारा मैकेनिक खोल रहा है, एक एक करके आराम से। देखिए स्टॉपर हैं जो इसके वो निकाल लेने हैं। और किसी पेचकस की सहायता से, जैसे देखिए इसका इंजेक्टर हमने बाहर निकाला है, जीरो चार सौ पैंतालीस, एक सौ दस, एक सौ तेईस नंबर इंजेक्टर है ये tata prima का। देखिए पेचकस की सहायता से बिल्कुल आसानी से बाहर आ जाते हैं। पीछे से इंजेक्टर को पुश करो और इंजेक्टर बिल्कुल आराम से बाहर आ जाता है। देखिए ये इसके इंजेक्टर हैं, इसको कैसे चेक करना है, कैसे रिपेयर करना है वो बताएंगे, और उसके पंप को कैसे चेक करते हैं वो भी बताएंगे। उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप जाके देख सकते हैं। तो दोस्तों ये देखिए इसके इंजेक्टर जो है हमने खोलनी है। तो दोस्तों ये हमारे इंजेक्टर जो है चेक होके आए हैं, रिपेयर होके आए हैं। अब इसको फिट करते हैं हम। इसमें वॉशर जो है हमने निकाली थी वही वाशर लगा लेनी है, उसी उतने एम एम की, यानी नमी वाशर लगानी है। उसी साइज़ की वाशर हो, वाशर पतली या मोटी ना हो। अगर वाशर जो है पतली मोटी होएगी तो उसमें जो कनेक्टर होते हैं इसके वो ठीक से नहीं बैठते, तो हेड में भी तेल चला जाता है कई बार डीजल, या फिर गाड़ी स्टार्ट नहीं होती, तो ये प्रॉब्लम आती है। तो वाशर आप ओरिजिनल का ही इस्तेमाल करें।
ओरिजिनल वाशल होती है जो इसकी, वही लगाएँ ताकि जो हमारे कनेक्टर है जो बिल्कुल आसानी से फिट जाके बैठें। तो ये इंजेक्टर हमारे रिपेयर होके आए हैं, इसको फिट कर दिया हमने, देखिए। और इसके जो कनेक्टर हैं वो लगा देने हैं, देखिए जैसे हमारा मैकेनिक लगा रहा है, सिर्फ लगाने हैं इंजेक्टर जो कनेक्टर है इसके, और आसानी से फिर जैसे वीडियो में दिखाया आसानी से फिट कर दें इसको। जो कनेक्टर जो अपनी जगह जाके बैठ जाएंगे, क्योंकि इसके अंदर ओरिंग होता है, थोड़ा टाइट बैठते हैं। तो आप जैसे वीडियो में दिखाया गया ऐसे बैठा सकते हैं। और इसके ऊपर जो नट लगे होते हैं इसको टाइट करने के लिए, चौबीस नंबर के, बाईस नंबर के भी हो या चौबीस के हो, वो उसको लगा के टाइट कर दिए। देखिए ये जो नट होते हैं, बोल्ट होते हैं, वो लगा देने हैं और उसकी जो पाइप वगैरह कनेक्शन वगैरह कर देने हैं। देखिए दोस्तों ये है हमारी फिलर गेज, इससे इसकी टैपटों की सेटिंग करने करेंगे। कितनी सेटिंग होती है वो बताते हैं आपको। इसकी फिलर गेज है, देखिए तो इसकी सेटिंग करेंगे हम। तो हमारी ये फिलर गेज है, इसकी सेटिंग है जो पच्चीस पचास पे करेंगे टैपटों की सेटिंग। देखिए हमारी ये गेज पे भी लिखा होता है पच्चीस पचास, तो इस पर हम सेटिंग करेंगे, छोटी टैपटो पच्चीस पे और बड़ी पचास पे। देखिए इतना गैप रहना चाहिए इसमें, अगर कम ज़्यादा है तो हमें जो तेरह नंबर के बारह नंबर के स्क्रू लगे हैं इससे एडजस्टमेंट कर सकते हैं। तो ऐसे टैप करनी है हमने पच्चीस पचास पे, इन को पच्चीस पे रखना है और आउट को पचास पे रखना है। तो ऐसे हम छः टैपटों की सेटिंग कर देंगे। तो ऐसे सेटिंग करने से गाड़ी में फिर दिक्कत नहीं आएगी, या white smoke, black smoke, pickup या कोई भी दिक्कत हो एवरेज वगैरह की, तो ज़्यादा सेटिंग इसकी टैपटों पे होती है। तो हम कई बार ऐसा होता है इंजेक्टर कर देते हैं और हमारी गाड़ी जो है परफॉर्मेंस नहीं दे पाती प्रॉपर, तो उसके आप ये टैपटें जो है फिलर गेज से ज़रूर करें। कई बार ऐसे होता है हम इंजेक्टर करके देते हैं तो गाड़ी में पिकअप नहीं हो रहती या फिर एवरेज नहीं आती, तो आप उसके टैपटों की सेटिंग ज़रूर करें, इससे गाड़ी में बहुत फ़र्क पड़ता है। तो ये चीज़ आप ज़रूर देखें। हमने इसकी टैपटें कर दी हैं, अब इसकी एयर निकालेंगे हम एक एक करके सारे सिलेंडरों से एयर निकालेंगे, उसके बाद गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। तो क्रैंकिंग करते हैं और इसकी एयर निकालते हैं। तो देखिए हमने क्रैंकिंग किया और इसका डीजल निकालते हैं, एयर निकालते हैं। तो देखिए एक एक करके आप सारे सिलेंडरों से एयर निकाल दें और इसके जो कनेक्शन है अच्छी तरह टाइट कर दें। तो सारे कनेक्शन हम टाइट कर देंगे, एयर निकालने निकालेंगे आराम से एक एक करके।
तो देखिए जैसे हम निकाल रहे हैं एयर, आप भी ऐसे निकालें, अच्छे से थोड़ा तेल निकालें ताकि जो इसके अंदर जो काला तेल वगैरह होता है थोड़ा सा लगा हुआ वो भी निकल जाए बाहर, क्योंकि अगर हम ऐसे ही टाइट कर देंगे जो काला तेल है वो अंदर चला जाएगा। तो देखिए हमने सारी एयर निकाल दी इसकी और गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। देखो गाड़ी को हमने स्टार्ट किया तो ये गाड़ी हमारी बिल्कुल ओके स्टार्ट होगी। अब इसको हम तो हमारी गाड़ी स्टार्ट होगी तो सबसे पहले इसकी रिटर्न क्वांटिटी चेक करते हैं कि इसकी रिटर्न जो कितनी आ रही है। तो देखिए गाड़ी हमारी बिल्कुल स्टार्ट है और उसकी रिटर्न क्वांटिटी देखिए दोस्तों बिल्कुल भी नहीं आ रही, बिल्कुल ही मामूली का आ रही है, बिल्कुल बहुत ज़्यादा कम। देखिए हमने गाड़ी को स्टार्ट रखा है तो देखिए आप बिल्कुल रिटर्न बहुत कम आ रही है इसकी, यहाँ तक की पहुँची अभी। देखिए यहाँ आई है, देखिए बिल्कुल आराम से बहुत ही धीरे धीरे आ रही है। तो उसकी जो रिटर्न क्वांटिटी थी बिल्कुल ओके आ रही है। पहले देखा होगा आपने वीडियो में स्टार्टिंग में, तो उसकी रिटर्न रिटर्न थी जो बहुत ज़्यादा आ रही थी, जिसकी वजह से में प्रॉब्लम थी। तो गाड़ी को हमने कंप्लीट किया है। देखिए इसका जो है बाउंट डाउन किया। ये हमारी गाड़ी है tata prima इकतीस तेईस। तो उसको स्टार्टिंग करके देखते हैं और उसकी प्रॉब्लम देखते हैं सोल्व हुई है कि नहीं। देख इसको हमने इग्निशन ऑन किया और गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों गाड़ी स्टार्ट की हमने, बिल्कुल ओके स्टार्ट हुई हमारी गाड़ी। इसमें कोई चेक इंजन की लाइट नहीं है, कुछ नहीं है। और एक्सीलेटर दे के देखते हैं इसके RPM जो कितने जा रहे हैं। तो देखिए दोस्तों इसके जो RPM है प्रॉपर जा रहे हैं अठाईस अठाईस सौ पे। देखिए ना कोई इसमें चेक इंजन लाइट है ना कुछ है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।